इस समय कौन सा एक विशे हैं जिसकी चर्चा सब कर रहे हैं कोन बताएगा देखार रही है एपार सेक्टना विशेट रहे हैं और अझी चर्चा सब्सक्राइब कर दो रहे हैं जिसमार कुन्चिन तो जानते हो इसमें सारे विश्व में एक ही विश्व की चर्शा की जारी है वो है क्रोना वाइरस क्या कल रात को मैं प्रेजिएंट से बात कर रहा था उसने कहा मुझे सारी दुकाने कैनेडा में बंद हैं से अब केमिस्ट की दुकान खुली है और फूड की दुकान आगी और अमेरिका में जाहो वो कहते रास्ते में एक गाड़ी भी नहीं देखती कि जैसे आप जानते हो जो अकबार पढ़ते हैं अमेरिका में पिछले दुवाफ़ों में में क्यानते दस हजारते जाना लोगों की मृत्य हुई गए तो भारत में भी हारे अविधिं इस तैंस्टेफ इव इस तारे विश्व में करूना वाइरस है एक ही कान कि उन्हें है चिंता है मृत्य के बारे में करूना वाइरस बड़ा खताता को वाइरस निकला आए और कहते हैं इसका वैसिनेशन भी इतनी जल्दी नहीं निकलेगा और सारे समाज के लोग सारे विश्व में सब चिंता में है तो इस भौत इक संसार में आप देखते हो एक समस्या हल होती है और दूसरी समस्या हारम हो इतियास को देखो यह पहली वाइरस नहीं है यह जरूर है विज्ञानी कहते हैं कि यह वाइरस सबसे खतनक वाइरस निकली है यह इतनी वाइरसे निकली है अभी दा करूना वाइरस is most dangerous पर कई वाइरसे निकली है और थोड़ी देर के लिए लोगों को कश्च देती है फिर कोई उपाई निकलाता है और लोग भूल जाते हैं और यह करूना वाइरस के भी विशे में सब लोग प्रयास कर रहे हैं वैसिनेशन दूडने के लिगे प्राफपा जी का एक लेक्शर था जिसमें प्राफपा निका रियल वैसिनेशन वाइरसे इस चैंडिंग वाइरसे इस चैंडिय भी भारत की कंपनिहां मेरिका की कंपनिहां सब रियास कर रहे हैं इसको रोका जाए। relevant भाधिक संसार में देखते हैं कस्ट एकस्ट है और बावान गीता में क्या कहते हैं तो खाल है हम अर्शाष्चता में बहुत एक जगत में कस्ट एकस्ट और हर चीज अस्था आए शायर आपको पता हो कल दिली में छोटा सा भुकम भी निकला था आज भी आया है जहां साथ तो जगे करीव 3.5 के स्केल पर उर्थक एक होता दिली पर भक्त के देख आज भी हुआ है तो हम क्या तो हम देख सकते हैं चाहें आपके पास कितनी भी कितना भी ज्ञान हो ज्ञान हो आप कश्टों से शुटकारा प्रापने कर सकते हैं तो आप सब जो आज इस सफ़ा में बैठे हो आप सब तो बड़े भागयवान हो क्योंकि आप सब प्रापत की संसा से जुड़े हो शुटकारा प्रापत भग्वान के शुट भक्त है जोने ने भग्वान का अस्ती संदेश दिया उन्होंने ये नहीं सोचा लोग क्या सुन पानी के जहाद में गए थे रास्ते में दो हार्ट अटैक भी ह необход रहे अधर जब भी प्रापद हमत नहीं हादे रास्ते में प्राप परपाद 9 शेत्ना रित्सना रित्पेश की कव्ती ले गए थे रास्त्त में वह पढ़ रहे थे और जब वह न्यॉआक पहुंचे और दूसरे महां के सुन्यासियों से परिचे हुआ जो प्रभबबबबब ने कहा प्रभबबब जी से आप सौमी जी जो नियम उपदेश दे रहे हो कोई नी सुनेगा और जो प्रभबबब बॉस्टन में थे प्रभबबब जी का पहला स्टॉप अमेरिका में बुमात दिखाने के लिए ले गया था तो प्रभबबब जी ने जब देखा कि अमेरिकन लोग कि निए घराई के साथ जुड़े हैं इंडिया तिप्ति में तो प्रपपा जी ने कवीता लिखी प्रपपा जी को गुरिया सिर्कल्स में कभी भी कहा जाता था तो प्रपपा ने कहा आप मुझे यहां ले आए हो पिर आपके इस रंदेश को कौन सुनेगा तो पूरा सबाद जुड़वा है इंडिया तिप्ति में पर अगर रादर रादी जी के किर्पव हो तो हर कारिया संबह हो सकता है तो कईयों ने प्रपपा जी को राई दी कि आप जो संदेश दे रहे हो चाय काफी नहीं नशे की चीज नहीं जिवा नहीं और दर्शार के पांगाइन याम्रेक नहीं का पाह्न इसम नहीं हो नहीं रहे है तो प्रफपाजी को जिवाश था कि हम सत्य के साथ चलेंगे जी रहे ही लोग स्विकात करेंगे तो बाड़े इस एंगर्श के साथ, प्रपपा जी ने पीरा के इंड़ खोला ने-यॉर्क शेहर में और जब यह अक शेहर में कहला कि इंदर खुलने जा रहा था प्रभपाजी ने अपने संसा के बित्रों से पूछा क्या नाम देना चाहिए हमें हुआरी संसा को को लोगों ने कहा International Society for God Consciousness प्रभपाजी ने कहा है NO! We must be express back and we call it Krishna Consciousness तो प्रभपाजी ने हमें असली संदेश दिया यह असा संदेश दिया जिसके लोगों को खुश करने के लिए और अगर हम असली संदेश के साथ चलेंगे आपको असली संदेश भी प्राप्त हो तो प्रभपाजी ने हम सब का क्या इस सभा गया कि हमें शाहत्तों का असली संदेश प्राप्त होआ है और ये असली संदेश बड़ा महतपून है तो शाहत्तोंका क्या है असली संदेश ? किरश्यन भगवान परभ्म भगवान है इश्वरा पार्मा कृष्णा सचे दिन्दा विग्राहा अनाले लादे गोविन्दा सर्वा करना करना। प्रह्मा समीत में स्पष्ट का गया है एनेक इश्वर है प्रेकी परमेश्वर है। तो यह समझना भी आवश्ट है। भागवत गीता पर वसपष्ट का गया है। श्रीव भगवान हुआ अचा और हम भगवान बोल रहे हैं। और यह जो संदेश है किस के लिए है पुरे मानव समाज के लिए। अगर हम भगवान के संदेश के अधार पर चलेंगे तो फिर हम हर स्थिती में शानत रहेंगे। अज हम देखते हैं अनेक व्यक्ति की बाद धन है। धन की कोई कमी नहीं और लोग संदूश नहीं है। इराश हैं, बेचैन हैं, चिंदा से भरह हैं। और उन सब का एक ही कानन है। हम प्रयास कर रहे हैं कि भगवान की कृपा के बिला, भगवान की भक्ति के बिला हमें संतुश अप्राफ्त हो। यह असंबब है। तो हमारे शास्व में उपाई दिया गया है। हमाने गीता में इस पशकाय कि सरवा धर्मां पढ़िता जया। मामेकम श्रनम राजा। हम तुम सर्वा पापे बयो, पुक्षे श्रामी महा सुझा। सब धर्मा को छोड़कर मेरे श्रमे हो। तो यह जो संदेश है, यह है शास्वान का निर्न है। और वो है कि कृष्ण मवान परमवान है। वो हमको उनकी सिक्षा अपादन करना चाहे है। वो हम अगवान अलग-अलग समय अलग-अलग लूपों में अवतारित होते हैं। जैसे कुछ हफते पहले आपने राम नामी मुट्सभ बनाया। जिसमें आपने राम चैनल जी के वेशे में सुना। वो हम अलग-अलग समय में अवतारित होते हैं कि इसलिए धर्म के नियों की साबना के लिए। तो इसी पकार वहवान पकट होए थे। चेतिने महाप्रभु जी के रूप में आज से लगबक पालसव वीशा पूर्वुआ। तो चेतिने महाप्रभु के विश्य में कहा जाता है सब अवतारों में सबसे द्यालू अवतार है। उन्होंने सरल संदेश दिया है जिसका हम सब लाब उठा सकते हैं। अगर हम इसके लाब उठाएं तो हम अपने जीवन को सुखी बना सकेगे। आज हम सब सुख चाहिए और हम यह नहीं जानते हैं यह सुख कैसे प्राफ्थ होगा। तो जो भक्त इसकों के साथ जुड़े हैं सारे विश्य में उनको पता है कैसे खानरे असली तुछ से प्राफ्थ हो सकती है। चेतने महापरवजू के सік्षा, चेतने शेतने शेतन मreeदक नाम के इसारतन में प्राफ होती है, और चेतने भगवत और चेतने मंधा। प्राफ्ठा जिक्सी ने चेतने भगवत शेतनम०क का नौद किया। और बड़े सरल भाषा में तात्पिरे में उस इक्षा को और गेराई से हमें समझाया तो चेतिने महाप्रबुने सुनातन गुस्वामी को उपदेश दिया कि इस पकार आप बगमाद को सकते हो सुनातन गुस्वामी कौन थे? वो एक संथ थे आजकल भारत में गुस्वामी एक रूप एक जात बन गई है और गुस्वामी करते हैं इसका मन बुदीनियों में बुड़ा उबश हो और वैसे बिन्दावन के छे गुस्वामी माने जाते हैं और में एक थे सुनातन एक थे रूप का ये दोनों भाई एक समें उसमें के बड़े प्रसिद राजा मुस्वानों का राजा था उसमें मुस्वानों का शाहसन कर रहे थे तो ये दोनों भाई एक द्वाब हुसिन शाह के राजा का शाहसन कर रहे थे ये रुपार सुनातन बच्चुन से उनकी रूची थी अधियाद्विक चर्चा में जनम हुआ था ब्रामन खांदान में और कथा करते रहते थे भगवद की चर्चा करते रहते थे पर उन दिनमें अबादी लगवद 99% हिंदू थी और शासन कर रहते हैं मुस्लमान ये जो मुस्लमान राजा था उची इंसा बड़ाओ श्याना था चाप दूसी करके उसने राज्य का राद कर लिया उसने कहा कि मुझे ऐसा विक्ति रूटने दो जिसके जो है हिंदू लोग चाहते हैं तो उन्हें खोजा जैसे आजकर सर्वे होता है और ये निर्ने था कि ये दो भाई इनकी सब आदर करते हैं जब दस्ति उन्हें जोड़ा सेवा में नौक्री में और दोनों जुड़ गए निर्माव उसनिशा के राजय में उनकी सरकार का शासन कर रहे थे तो पहले तो उनके बड़े भाई चोटे भाई रुभग्य स्वामी ने नौक्रीत आगी और ब्रिंदावन आए माप्रभु ने उन्हें कीन मुक्य सेवाई दी थी उन स्थानों को खोजो जहां कि मखवान ने अब यदिवे लीला प्रकट की और मंदों की स्थापना बक्ती से मंदत गरंदों की रचना गोबनी संग्षेव में इन्हें से एकशादी थी इसके अधार पर उनों ने एक ग्रंदों को प्रकाश्ट किया तो सुनादंकरसवामी भी सुनादंकरसवामी बड़ी कटिनाई से निकले प्रकारी नौक्री से एक महीने के लिए वो दफ्तर नहीं कहे थे एक महीने के लिए घर में को लेकर भगवत का अध्यान कर रहे थे और राजा ने सोचा इस तो थीक रहता है, स्वाज ठीक रहता है इवार बिमार एक महीने से अपने डॉक्टर को भेजा हूँ, अपने पैदिये को भेजा हूँ जा के देखो, सुना ही दे रहा है आप लोगों को, जा के देखो, इस बेए पैदिये को, जा के देखो, क्या बिमारी है थे नातुन को, जब वो आय तो उनने देखा, ओ, ये तो बिगल ठीक है स्वास्त, ये तो भगवत हम पढ़ रहे हैं, दूसे ब्रामनों की संगत में तो उन्होंने का राजा को, सुनातन आपका प्रधान मन्दी तो बिलकुल ठीक है, भगवत हम पढ़ रहे हैं दूसे ब्रामनों के साथ, तो राजा के ने सुनातन को निमंतन दिया, सुनातन जवाए उन्होंने राजा को प्रणाम किया, प्रापाजी कहते इं तात्परे मे कि राजा खाला मुस्मान था जब राजा में उचे पद में था, सुनातन ने पूरा आदर दिया, तो रहने इस पर्ष कह दिया, मैं आप इस नौकरी में मेना दिल नहीं है, राजा जा रहा था और इससा यूद करने, वहांकर राजा हिंदू साथ, और सुनातन की रूची अगे थी जीद में भागया लेने के लिए, तो सुनातन को आजाने क्या का, अगर तुब नौकी नहीं अहीं करोंगे तो थो हम कठेंज में जेल बें दाल देंगे, जेल में दाल दिया, उसी समय सनातन को एक पट्रर्ण मिला उनके भाई का, जिस्में उनके भाई М euch रखे हैं इस बनिय की दुकान में, जब सिर्ण रूपक गुस्वमी ने अपनी सथकारी नौकी तयागी, उनके पास इतने सोने के सिक्के थे, कि पूरी नाभ भड़ गई थी उनके साथ, और उनने बाटा ब्रामनों को, इस्तदारों को, ब्रामनों को मतोरा रखा उनने भाई के लिए, तो उस धन का उप्योग करके, शनादन निकले जिल से, और आई वर नासी, चीतिने महा परभू को मिलने के लिए, रास्ते में वो रुके थे, एक स्थान, चान के लिए, ब्रेज इन लो, आया था, मुस्लमन राजा के लिए, भुड़े कर खरीदने के लिए, और जब उस ने देखा, शनादन फटे कप्रों पे जा रहा है, फटे कप्रों पे चल रहा है, तो उन्होंने कहा कि, तुम ऐसे गंदे कप्रे क्यों पहनते हो, यह लो महेंगी चादर, जब सनादन पहुंचे वर नासी, महा प्रभूतों समझ गए थे, सनादन आ गया है बहार, पर उन्होंने कहा, चंदर सेखर इसकी गण़ में वो निमाद कर रहे थे, देखो भार एक संथ आया है, चंदर सेखर भार आया आ है, देखा, कोई संथ तो नहीं देखा उन्हें, उन्हें देखा एक व्यक्ति सम्रेड दाड़ी के साद मौला के रूप में, देखा, वह थे लाओ उसे अंदर उसे अंदर लाए उन्हें गले लगाया और जब चंदर शेकर और तपर मिस्टा महापरभू के दूसरे भक्त थे उन्हें देखा इतने प्रेहिम से महापरभू उन्हें गले लगा रहे है तो उस समझ गई है कोई दान व्यक्ति नहीं है सनातन ने अनुभव किया कि चेतने महापरभू उनकी महंगी चादर जो उनकी बदन लौने दी थी उस पर जड़ा घूर कर देख रहे तो सनातन ने समझ गई कि महापरभू खोश नहीं है दी महंगी चादर को देखा तो वो गए गंगा की खिरारे कि यहां एक मंगला सादू था और मंगला सादू के पास एक फटीवी चादर थी उसने ओड़ी होई थी तो सनातन ने गा आप मुझे वो फटीवी चादर दो आपको यह अच्छी चादर देता हूं बद्ले में उसने गाए सनातन जब पहुंचे वापस चंदर शेकर के घर में तो उसने ने देखा कि हाँ प्रभू ने देखा सनातन ने वो महंगी चादर त्याग दिया है उन्हें पूछा एक फटीचादर क्यों फेंद रहे हो सनातन ने कहा कि उसने अभी महंगी चादर दे दी और एक बावा से एक फटीचादर दे दी महाप्रभू बड़े प्रसन हुए उन्हें कहा कि एक अच्छा डॉक्टर किसी का इलाज करके जो बिमारी का कारण है उसे नहीं रहने देता यूसे शब्दों में महाप्रभू का संदेज था अगर कोई व्यक्ति खास करके सन्यास ब्रहमचरी आश्रम में प्रवेश करके सादा जी वो नहीं बिता है वो शोबा नहीं देता यहास्ता आश्रम में छूट है अच्छे को बस्तर पहन दो एंगे बस्तर पहन दो और सादू ब्रहमचरी और सन्यासी जीवन में व्यक्ति क सादे बसने पहनने चाहिए, सादा विवार होना जाए, चे तिन CAS Systems सवामी को बरे गिराई के साथ जिसके अधार पर उन्हें अनेगे ग्रंट लिखे हैं, तो चेतिना माप्रवक के अधार पर सुनाते ने ग्रंटों की रचना की, तो सुनाते के रस्वामी ने का है, एक बड़ा प्रसिर श्लोक है, चेतिना चर्दरमृता से, यह हैं, मज़े लीला, 25 अधियाए, श्लोक नु मत्रववसी स्वी फुटिरष श्दा है, इसके वना है। एक व्यक्ति को वक्तों के साथ में रहना चाहिए, हईना हमको उचाहिए, भागोदम सुना चाहिए, धाम मत्रव धा में रहना चाहिए, और श्रधा के साथ, बग्वान की आच्य विग्रा की पूजा कर लीजए है मुझे बिश्वास है कि आप सबने पहले बीसे कई बार सुना होगा इसे कहा जाता है Five Limbs of Devotional Service वैसे तो आप रभूने बड़े गिराई के साथ सिनात्म को सिक्षा दी थी जिसे आप चेतिरा चेतर मीता मदिले बाइस वे अदिहाई में पढ़ते हो और फिर उन्होंने उसके सार को प्रस्तुत किया इन पांच लोगों में सबसे पहले क्या था सादू संगा तो ये बहुत अवशक है अगर हम अध्याद में को उन्दी करना चाहते है सादू की भी परिचान होनी चाहिए ये नहीं की कोई भी व्रक्ति की दावा कर ले हम सादू है सादू का आचारन शास्त्र पर अधारत होना चाहिए चेति नमा पर प्रस्त काहा जिस पकार एक सफेद चादर में काहा एक छोड़ा में दाग हो जूर से दिख जाएगा ये ही का और उन्हें सादू के आचरन में कोई कलंक नहीं होना चाहिए सादू किसे कहते हैं जो भाग्वान का संदेश हतारूप देता है शुदर प्रापाजी गए प्रचार करने कई देस्थान में गए और प्रचार के मानें से लोगों को जूड़ा प्रापाजी एक एक बार रश्या में गए थे 1971 की बात है हो गए थे सिर्फ चार दिन के लिए उन दिन में रश्या में कौमरिजम का शासन था और धर्णम का कोई स्थान नहीं था नास्तिक था पूरा देश तो एक प्रफेसर थे जिनके नाम था Dr. Ketowski Dr. Ketowski Indologist थे अन्दम की प्रफेसर भी थे और खाज कर के रमैन महावारत इत्यारी में परी गहरी रूची थी यह रूची कोई धार्मिक देश्टी से नहीं कोई रूची नहीं थी तो प्रफबाजी किजी प्रकार से इंविटेशन मिल गया और प्रफबाजी चार दिन के लिए गये थे और चार दिन के दुरान एक रशिन भक्त उनका शिश्य बन गया इसका नाम था एन अनतोले यह रशिन भक्त यह रूची लेता था और थोड़ी इंग्लिश बोलता था उन दिन में रश्या में अंग्रेजी बहुत काम लोग बोलते थे सरकार की इच्छा थी कोई अंग्रेजी सी खेई रही क्योंकि सरकार चाती नहीं थी तो विदेशों में जो नहिंदा की जाती है कौमनिजम की वो उसकी प्रजा को समझ आए तो प्रभबाजी दो सेक्टरी के साथ गए थे और एक सेक्टरी शांस अंदर शहर में था वो उसे फल करीदने के लिए जा रहा था तो रास्ते में ये एन तो लड़का मिला बाते में पता लगा कि इसकी योगा में रूची है तो शहर्भब इन गुरू है जो योगा टीचर है तो प्रभबाजी के माद लेकर आया वो चार दिन के अंदर प्रभबाजीर ने देक्षा दे दिया धोति पहना सिξे आया परशाद बना नाम आम प्रचार करना तो और अपुप प्रचार करना शुरू करो और याश्तआथ हथे उसे प्रचार किया और हजारो भग बने का तो हम सब देख सकते हैं तो नार्दमुनी, रोमनाज को कहते हैं, रोमनाज के पिता के दो पत्नियां थी, सुनीती और सुलीची, और पिता का ज्यादा आकशन था, सुरीची के प्रती, तो एक दिन जब धुर्वा प्यास कर रहे थे, पिता की गोद में बैठने के लिए, उनकी सुतेली माँ जो प्रोस में बैठी थी, उसने का, तो हम पिता की गोद में नहीं बैठ सकते, जब तुमारा भागया होगा, कि म मेरे गर्ब से जनम लोगे, जब तुम पिता की गोद में बैठ सकोगे, तुम इसे शब्द पर वो कह रही थी, अभी तुम श्रीर त्यागो, फिर दे फिर से प्रत करो, मेरे गर्ब से जनम लो, फिर तुम पिता की गोद में बैठ सकोगे, मा ने, सुतेली मा ने, वो चिला महल के नौक्रों ने भी सुन दिया, सबसे दोड़ कर सुनीती को कह दिया, आज तुमारे बेटे को वो भाई डाट पड़ी है, तो जब धुरुआ महा पहुंचा, तो महा को पता था क्या भी था, महा ने दस पच कह दिया, महत्रवरा से योग नहीं दे सकती, कि तुमारे पित कमारे अनुकंग महा हूँता, मुझे पिल्कुल आदर मारे दिय तो गुर्वरा ने का कौन य्ग दे सकता है, वनना है का भागवान दे सकते हैं। भागवान कां प्राप्त होंगे सुना है जंगल में। गीटर में भावन क्या कहते हैं, कितनी पुरिश्थीतियों पे बिल तो आप जानते माम, एक जो दोखी, रोगी पीड़त हो, तुकसा जिसे धान चाहिए, तुकसा जिसे धान चाहिए, तुकसा जिग्यासू, पतर श्रेनिका है, ज्यान के अधार पर जाता है। तुकसा कारी नहें, भगवान गीता में कहते हैं, मेरी शर्मे आओ, कहते हैं दिवोबार देवता देते हैं, वह भी मैं दे रहा हूँ, मेरे पास आओ, दिवोबन आज, बढ़ोबन जंगल की तो ओर चले, रास्ते में उने नारदमूनी मिल गए, नारदमूनी हमेशा ठीक सा यृू नाधु मुनी ने कहा, नाधु मुनी ने प्रेक्षा ली, क्या क्या गुसे में क्यों हो, आ जा रहे हूं। फिर वोने, रिस पहस्च कहा की मैं जा रहा हूं वहान को खोजने। ज़ी तो मदद कर सकते हो, करो तो मुन्ही केरे छोड़ दो. नादमुनी ने कहा है, तुम तो छोटे से बालक हो, इस उमर में इतना क्रोव थोड़ी रखना चाहिए, वानी सो तिरी मा के शबलों को कमीरता से मत लो, नादमुनी ने पहले, प्रिक्षा ली, दिक्षा से पहले, और नादमुनी ने, प्रिक्षा ली, इसी परकार आप देखते हैं, इसकोर में, अगर किसे को दिक्षा चाहिए हो, कई संस्था में आपको दिक्षा एक मिरता है, अन्दर जाओ अपने बहुत एक नाम के साथ, भार निकलो अध्यादमिक नाम के साथ, कोई ज्यादा प्रशन में नहीं पूछे ज और आपको देखा जाता है, एक इन्तियान लगो, दूसरे इन्तियान लगो, और फिर आपको देखा जाता है एक صफाओ, दो साथ, कैसे आपका विवार, क्यों? ऐसी लिए, लिक्षा सुम्ह कहा गया है, कि हमें यहां यहां पेहले पर बहुते हैं, कि हम दिक्षा की योगे और जब देखा जागी योगे हो फिर अधिक्षा की और आगे बढ़ते हैं तो मिनार्दमुनी ने कहा हाँ जा तुम उनकी संगत में हाँ जो आपसे ज्यादा एडवांस में है तो हमें प्रसन हो जाना जाए है कई बार आप मिलते हो उन भक्तन से जो आपसे ज्यादा एडव हम खुश हो जाते हैं क्योंकि हमें उनकी संगत में ऐसा ज्याद मिलेगा जिसके पादन से हम अधियाद में मुनुतिक कर सकेंगे तो भग्वान ने दुरुवा को कहा दुरुवा भेने कारण तुमने इतनी तपस्या की है मांगो मैंसे क्या वड़ जाए है दुरुवा ने का अगर आप मुझे कोई वर्ड देना चाहते हो तो एसा वर्ड दीजिये कि मुझे उत्म भक्त बक्तों की संगत मिलेगा तो इसमें एक ये विश्य होगा कि इस पकार हमा द्याने उनकी कर सकेंगे तो यह है उत्म भक्तों का अक्षन यह होना चाहिए हमारा रहास भी तो जब उत्म भक्तों के से मिलो तो हमें प्रसंद हो जाना चाहिए जैसे मानदा हुआ पाज कर रहे हो आपको कोई अच्छा सौधा मिल जाए आप खुश हो जाते हो विशी पकार जब उत्म भक्तों की संगत मिले हमें प्रसंद होना चाहिए क्योंकि उनकी संगत से अब उसक जिसके पादन से जिवन के लक्ष को प्राप कर सको गए। फिर उनने कहा है, जब तुम अपने बराबर के भगतों को मिलो, उनसे क्या करो? मिस्तिता का भाव करो, अपने बराबर के भगतों से, मिस्तिता का भाव का क्या अर्थ है? यह अर्स है कि आक मिलकर एक साह भगवान की सेवा करें और जब तो वपने इसे कम ग्यान के ब्यक्ति को मिलते हो तो क्या करना चाहिए जया की भावनाक्ष करने चाहिए तो जब हम उतना हम भक्तों से मिलें, हमें प्रसन हो जाना चाहे। बहुत एक समाज में हम क्या करते हैं जब हम हमारे से कोई आयद मुझादा है, सफ़ल हो उसको मिलते हैं, हम क्या करते हैं, अरे उन्हे चाप लूसी करके ऊपर पहुंच किया, मैं दो इमा अधर हूँ, किसी ने किसी रूप से उसको गिराने की कोशिस करते हैं, अधियादमिक जीवन में हम गिराने की कोशिस नहीं करते हैं, हम आधर देते हैं, और उनकी जिक्षा का आप उठाते हैं, फिर जब आप और कि अवह टने ब्राबर के व्यक्टी का मिलो। तो पोजेकस एमाज में हम भुटते हैं झारबर के भ्यक्ति को सक्रायतो है, तो मस भुंहार से हम आगहे हैन। में हम कहते हैं छलो मिलकर वाववान की सिवा करें, मिलकर पक्चार करें। अब चेथि दिमाह पापुने साकूर अर्धितिनंदा की जोड़ी बनाई उन्होंने दोनों को एक साथ भेजा, तो जब बराबर के भक्तों को मिलें एक साथ मिलकर को सेवा करनी था हैं, छेइते दमार परभू जब गुनीचा मंदर की सफ़ाई कर रहे थे, उन्होंने सब भक्तों को जोडा, हमें मिलकर द तो जादा लाव होगा। प्रापबजी कहते थे यूर लफ और मी विल बी शोन, और हम यू कॉपरेट वी इचादर। आपने सुना हैं पहले। पापजी ने का जो प्रेम हैं तुम शिश्यों का भक्तों का मेरे प्रती वो पस्तुत होगा। यह देखकर तुम एक दूसरे के साथ कैसे चौते हो। आंकार के कारण हम सब सोचना चाहते हैं हमार पास है हर समचा का हथ हर प्रशन का उतर। और अधियात्मेक शेफिते में हम मिलकर चलते हैं, एक दूसरे के स्रियोग देते हैं, एक दूसरे की सला लेते हैं और उसके अधार पर उब्देश भी लेते हैं, यह बहुत ही महतर पूर्ण है। हम आपे वो कहते हैं, इनमने तक अभाव यह है असलियाद, कि हम सिक्षा लेने को त्यार हैं, हम सुनने को त्यार हैं, हम चाहते हैं कि इसों से भी सिक्षा मिले। तो जो बराबर के भगत को मिलें, हमें मित्ता का भाव यह जब आपसे कम भियान के अक्ष्णों से मिलो, फिर क्या भाव यह जब आपना चाहती है, द्रिया का भाव, जैसे कि वैश्नों जो हैं, उन्हें कहा जाता है परादुख दुखी, दूसरों को दुखी देकर, वो भी कि जान चाता है उन्हें ग्यान दिया जाए जैसे इस समय हम कह रहे थे पूरे विश्व में भारत के दो बात छोड़ो करोना वाइरस की चिंता है तो करोना वाइरस से इसलिए ड़रे हैं क्योंकि इसके द्वारा मृत्तिया आ सकती है कि यही बिमार ही आ सकती है आज कल जितने बड़े हॉस्पिटाओं थे अमेरिका में सब जगा वागी सब ऑपरेशन करना उन्हें बंद कर दिया कर एक डॉक्टर सिश्या सिविरी चर्चा हो रही थी जो वाशिंग्टन में है तो कह रहा था इस वगत सारे अमेरिका की ऑपरे दिया disturbance स्वेशन कर रहे हा व इस ही को कर रहे है तो मेह कहा बंद की हो गए क्यां कि हमने हमने अमने पुरा हॉस्पिलल हर छाड़ी रख्क है क्या कर हुना वाइरस के परेशनस के रियरे उनके लिए पे यह जगा रही है तो तो अभी सारे आपरेशन बंद है तो को कोई एमजनसी लाइफ से भी मॉपरेशन हो उसी को कर रहे हैं और बाकी जगह रख रहे हैं यह करोना वाइरस के प्रेशिंस के लिए तो एक गृप सब देख सकते हो समाज की प्रजाद दुखी है यह प्रचार करने का बड़ा अच्छा मौका है जब रोग बीड़ा हो तो प क्या देख रहे हो आतिक सीथी लोगों की कमजूर होते जा रही है जब आप दो हफते से फैक्टरी नहीं चिलाओगे जब दो हफते से दफ्तर नहीं जाओगे तो आतिक सीथी कमजूर होते जाएगी इस वज़ आतिक सीथी बहुत कमजूर हो गई है और कई वाई फैक्टर लोग सुनेंगे आपके संदेश को, यह पचार का अचा मौका है, खास करके ओनाइन पचार जो करने हैं, ओनाइन पचार आप घर बैटे बैटे, पचार कर सकते हो, इस वोगत आप घर के बार निकल नहीं सकते हैं, सुना है कि कल सुबह दस हुझे, हमाने प्रदाद मंज़ी क आपके अनुट देंगे, शायद उसमें थोड़ी छूट मिल जाए, घूमने के लिए, भार जाने के लिए, पर इस भावना से, कि यह बिमानी पहले नहीं, हम सब करतर भी हम बनता है, कि सरकार की जो नियम हैं, उनको हम साथ दें, पालन करें, इसके दोरा यह जो मड़ी और प्रचार की देशनी से, यह बड़ा अच्छा मौका है, लोग दुखी हैं, पीड़ित हैं, और उने उपायच हैं, आज आप ग्रेजुएट्स को देखते हो, उनको जॉब मिलना बहुत मुश्कुन होते जा रहा है, तो यह S.E.C.D. में आप अच्छा प्रचार कर सकते अच्छा की भावना होनी चाहिए, लोग चिंदा में हैं, चिंदा में तो सब हैं, और चिंदा को हल कैसे करना, वो नहीं पदा, यह से कष्ट हम सब अनुभव कर रहे हैं, पर उपाय, असली उपाय के किया हैं, यह केबल, शासुन द्वारा, आदर संगर के द्वारा, अगर आप अधियादमी जिए उन चाहते हो, कि आप सादु संग में रहो, सादु संग में रहोगे, आपको असली संदेश में लेगा, असली संदेश क्या है, कले दुसेने दिराजन, असली का महा गुना, करितना देवक्रिश्न से मुक्तसंग सब परबज़र, परिक्शि खलियोगा में लोगों का उधार कैसे होगा। तो उचुकरे को स्वामिन का, खलियोगा में दोश ही दोश है, पर एक गुन है, मैं कृष्णा का ना हूँ। तो यह हाई नाम ही एक उपाय है, यह अस्ति वैसनेशन का हम कह चुके हैं। पर्ती बियाचे जादनर्घर रृदिक आप शर्वद पर्चाळ अलबर में दुन्या क कउनकर में यह हाईनाम फ्यलेगा। तो आज यह हाई नाम फ्यलेगा। दुन्या के उने कोने में पर इसने था हमें से विकार करना पड़ेगा। और भी परचार करने कि यहाब हो रहता है हम यह नहीं कह सकते हैं, अभी हरी ना पहुंचते है दुनिया के वह प्रचार हो सकते हैं, भी हरी किमैमा हरी नाम जो भी ले ग्यान से है ग्यान से इसका उससे majors by मौ ऑद्पाभ और आप इसका ललौब उठाईेए, पाभाजी ने हमें पड़े सरल भाषा में अपने ग्रंथों में ग्यान दिया है और हमाने अचारियों के साथ परिया को लेकर सरल भाषा में परपूट दिये हैं। यह समय हमाने खराब है। यह एक मेना हो गया हमारे भक्त सब्स मंदर में बढ़े हैं। वो एक गृप से तंग आ रहे हैं। पर आज हमारे एक मीटिंग होई थी स्काइप में जिसमिजाइपटागा स्वामी और बक्ति चारु स्वामी में और प्रगवासरगोश कई सीनर भक्त थे कॉन्फरेंस में। हमारे चर्चा कर रहे थे कि इस स्थीती पर अभी प्रचार कैसे उड़ाया जाए। और मायापुर के एक भगदायत है जो नभी सन्यास भी आए। वो कह रहे थे कि जो दस सालों से मायापुर के भग समकितन भग कर रहे हैं। तो उने कई एड्रेस हैं दस साल के अजारों एड्रेस हैं जहां पहले उनके बाद जारे के लिए समय नहीं होता था। अब उनके बाद जारे हैं और रोज दस भी सेट भगदा उनके अगला पाशा में बेच रहे हैं। तो हर सिथी में जो भगते हैं को आप आज धूडनेते हैं। तो यह प्रिचार करना चाहिए हैं और लोगों को जो बसदी संदेश में लेगा तो आमान के शिरना नहीं होंगे। तो अभी हम रुकेंगे आपके प्रश्नों को उत्रा देगे। Hare Krishna, were you able to hear? I think when did the questions come through you? Hare Krishna, Hare Krishna Guru Maharasvi, you are a master of the Krona, so you are a master of the Krona, I am a master of the Krona, and you are a master of the Krona, so you are a master of the Krona, so you are a master of Krona. so you are a master, can you elaborate what he said? A group says, you are a master, Krishanam Ketanam to learn more. के लिए पहले आप लोग कहते थे क्या करें रीडिंग का टाइम नहीं है एकसर जापा का टाइम नहीं है इतनी सेवा है नौकरी है धंदा है अब बगवान ने आपको एक महिना दो महिने की छुटी दे दिया है अब इसका लाव उठाओ ठीक है ना और किताबों को भी पड़ो और प्रचार भी करो आप टेलिफोन में प्रचार कर सकते हो ओन्लाइन कर सकते हो ओन्लाइन आज करें इंटरनेट यूसेज बढ़ गया है ठीक है यह आपका घर है हाँ आपने घर में बैठे हो बड़ा घर है आपका अच्छा घर है आपका अच्छा घर है आपका इह आप सब के घरों का भी दर्षन हो रहा है मुझे आपका आल्टर भी दिखा रहा है आपके पीछे बुक शॉप भी हाँ नेक्स्ट, सरवात्मा मुरारी प्रभू जल्दी पूछिये, प्रेकिष्णा महराज, दनौत पड़ा महराज, महराज मेरा प्रश्न है, ये आजकर सोचल मेडिया के मरदर जगा नास्तिक लोग है, ये इस तरह से प्रश्न कर रहे हैं, कि भगवान है तो क्यों करोना को खतम कर दे रहे हैं, तो ऐसे लगों को क्या उत्तर देना चाहिए, महराज? अच्छा प्रश्न है, भगवान जो हैं, उन्होंने हम सब को छूट दी हुई है, और हम सब को पापों का परिनाम हम भगत रहे हैं, प्रापा जी ने कहा था एक लेक्षर में, आज समाज में इतनी दि गायों की हद पर हत्यचार हो रहा है, बिना जो गाय माता है, आज साथ मातां में एक माता है, गाय माता की सुरक्षा हो लीजाएं, हम गाय की सुरक्षा कर रहे हैं, हज्यारों की संख्या में, भारत जैसे देश में भी इन पर हत्यचार हो रहा है, और जैसे चाहिना में, य करोना वाइरस का इलाज करने के एक समय चाइना में उन्हें कोई लाख उच जाजबरों को मारा, जब पृति भी इतना पाप होगा उसका पड़ी नाम तो भूगता पड़ेगा, पाप जो है पड़ी नाम पर करना ही जाता, तो आज हम पापी जीवन बिता ले हैं, उसका हम प जी महराज, आप लोगों को बोलो, आज तो लोग इतना पाप कर रहे हो, उसका पड़ी नाम हम भूगता है, जी महराज, यह था आपका प्रशन, जी महराज, तो वो पूछेंगे, उपाए क्या है, उपाए यह है, हम हमारे चरितर को सुधारें, आच्छन को सुधारें, औ आपके नाम का जाब करें, धानम की नाम की नाम का पालन करें, नेक्स्ट,। There is a question from Baleshwar Raman Prabhu, he is in Scotland at the moment, he is asking, we are seeing so many classes going on, how to catch with all these, as we have to study for self as well. So, you can have your pick, you study for your studies, and also study these classes. You are lucky that worshiping everybody is online today. So, you can take one or two lectures, but plus read Prabhupada's books. Prabhupada's books are the origin of everything and the origin of everything. I don't want disciples hearing the lectures and not reading Prabhupada's books. Prabhupada's books is first. And then you can read, you can listen to the lectures. And then your intelligent voice, or you use your intelligence, how many online lectures you can hear. You must read Prabhupada's books also. Is that clear? Yes, Maharaj. I'll go on the camera, Jadam Gushik. Okay. Sorry, Kamata Ji. Yes, Prabhupada Ji, Maharaj Ji. My question is that, if we, as this virus is happening, do we, as this virus is happening, do we, as this virus, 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 do we, as this virus is occurring up a little through, which we have the laden, we will get the virus, we will reach out to that virus, or which we can perceive, whether we even ourxis in our everyday works, that we can get a person, whether we do it via data we also develop something, that we cannot create it 1993, that we understandoit. आप यही सोच रहे हो, जाब करोंगे, जाब करेंगे, तो वाइरस के वाइरस से बच जाएंगे, वाइरस हमें अट्रैक्शन नहीं करें, जो भी कारण हो, आप जाब करो, पहरी नाम के जाब करोगे, तो खुद ही खुद हेदे की मैल भी दूर होगी, और अधियादमी पढ़ेगा, हमार कहते हैं, यो भी कारण है मेरी निश्रन में आप, तो चैन्ट, regardless of what the motive में भी, और हैना हम का एक बार, जब शुरू कर लें, खुद ही खुद आपको, satisfaction दिखती है, और खुद ही खुद ही खुद आपको, satisfaction दिखती है, और खुद ही खुद ही आदमी कुछ Yes? Yes Guru Mahār, Shri Yeshwadha Khan Mataji? People want to, okay, yes, okay, is that mute? Hare Krishna Guru Mahārash Yes, Hare Krishna Hare Krishna Guru Mahārash Yes, Hare Krishna Hare Krishna Guru Mahārash Yes, Hare Krishna Are you in Puna? Hare Krishna Mahārash I am in Surat Surat On Surat Hare Krishna My mother, my mother is also there Okay, go ahead Hare Krishna Mahārash I had a question actually, how to please you? Just chant your rounds regularly, read Prabhupada books and preach by book distribution and whatever other means that's possible If we do these things with Prabhupada, actually our goal is to please Prabhupada and he can please Prabhupada if you follow what he gave us and that will lead to perfection and I think you go to the temple regularly in Surat also you are active with a youth group also Oh, so. So, Patriarche also अभी आपको टाइम भूआन पहले आप लोगों की सकते हैं आप सब शकायत कर देदे हमें टाइम नहीं मिलता तो हम जाप कर लेते हैं पर ज्यादा नहीं कर सकते हैं भूआन ने का फुनों के वक्तों की शकायत जन्विन है और टाइम दिया जाए तो लोगडाउन होके दिया तो अभी आपको बहुत टाइम हैं कम से कम एपल के एंटेक तो टाइम रहेगा में में लोगडाउन लॉक अप हो जाए बर एपल के एंटेक तो आपको काफी समय कमी समय है उसका उप्योग करो और जाप के वेशे में अब दिन रात कर सकते हो पर ठकोंगे नहीं यह जाप की शक्ती है बाकी जो सधानन नाम हो एक बार लोग दो बार लोग ठक जाओगे तो आपको एक्सरा टाइम मिल रहा है उसका फैरा उठाओगे सकते हैं एक यह झाल नविसी चुटपित thrillini करें लाजूC B कि अ़िए रिजिए चाहिए और कि अचाहिए भी के अचाहिए गड़ाई पुप्त आप आ्रेक्रिष्ण माःच जाहिए, भाहँ लेक्रोष्ट बायच्वाराच्वामुष्वामुष्वामुष्वामुष्वार्शिवान। the simple, simple life, but we find that in this stage, sometimes it is very necessary to use gadgets for outreach, so how to balance both this teaching and use the gadget? We don't say do not use gadgets, Bhakti Sinnanda Ji said scientist invent machine and devotee use it in the service of the Lord. So Prabhupāda used technology in service to the Lord, he had his books printed by one in technology, he used a plane and a ship to travel around the world, so we don't say don't use gadgets, but don't misuse them, for example the smartphone, the smartphone can be used to keep Prabhupāda's books, DD pictures etc., and the smartphone can also be used to have pornography inside, don't misuse it that's all, use all the gadgets you want, is that clear? Yes Maharaj, one more question, when we use gadgets there is always a potential threat that we may misuse them, so how to be… Good question, very good question, the potential threat is there for virtually everything we do? Even if we have a computer, there is a virtual threat, we should use our determination and not misuse it, that is important that we don't misuse it, and stay in good association, if you are in good association, you will get the right guidance, and in Pune you have a very nice devotee association, so take advantage of it, funny, is that clear? Yes Maharaj, thank you Maharaj. Okay, are you people in the temple or in the… Yes Maharaj, we are in Mississippi Maharaj. Okay, okay Rohan. One question Maharaj. Maharaj, as tempting situation comes, so how to tolerate tempting situation, because minds also from many persons get… I agree with you that tempting situations come, and tempting situations will always come, from beginning to end. So, we have to be very careful. You cannot say, the tempting situation will not be there. Anka, anka, aankaro. The tempting situation will always be there. We have to be ready for it. If we keep chanting, reading, chanting and devotee association, then Krishna will help you. Krishna says, Drosha worship me with devotion. I preserve what they have, and I make up what they lack. Bhati jala do. So, Maya will always be there. Krishna says, Devesha gunam māya mama māya durataya. To overcome this Maya is very difficult. If you send it to me, then you can overcome. And, if you sincerely try and pray to the Lord, the Lord will help you. Yes. Thank you very much. Yes. Thank you very much. Yes. One more question one more. Yes. As we follow the authority, sometimes our ego comes in between, we stick to our opinions. So, how to follow authority? Very good question. Our egos are very strong. And, because of these egos, we think, what I am saying is right, everything else is wrong. So, we have to understand, if I want to make spiritual advancement, I have to become servant of the servant, not master of the master. And, if we are getting good advice, we should take it. And, when you are advancing with, associating with those who are more advanced, take that advice. Ninety percent of these disputes, I want you to false ego. So, you flew down from Dubai to Pune, or the camera flew that way? Please, I took my apologies. This is Guru Maharaj. You are in Dubai, though, no? Yes, yes, Guru Maharaj. Guru Maharaj, we had a question. We got this opportunity to connect here, and we tried our luck, and we got through. Okay. Thanks for giving us your darshan, Guru Maharaj. We had a question, Guru Maharaj. Recently, we have seen that so many devotees are telling us to, you know, let us say, chant special prayers, Nashika prayers, and somebody chanting Narayan prayers. So, is it okay to focus our mind more on those prayers, or we should increase our time for chanting Hare Krishna Mahamantra? Where should our focus be? Increase your time for chanting Hare Krishna Mantra. You can chant the second day of Mantra, but the main Mantra that you chant should always be the Hare Krishna Mantra. And if you have more time, you can chant extra rounds. Right. So, we should focus on chanting extra rounds, is what you are saying, Guru Maharaj. Yeah. Focus on chanting Hare Krishna Mantra. But if you want to chant another single day of Mantra, you can do it once or twice. Your main chant should be Hare Krishna Mantra. Okay. Thank you so much, Guru Maharaj. Guru Maharaj, one small question. If you remember, there was a devotee, our God brother who joined from Dubai that day. Radha Kundu Prabhu and Deviki Madaj, they had a small son. He said, I want to introduce our son to you. They have been detected, all three of them have been detected positive for Coronavirus. All three of them. So, we were thinking to do a, you know, we all devotees of Abu Dhabi and Dubai, who are joining to, you know, chant Narshinga Kavach for them tomorrow. So, is it okay, we chant Narshinga Kavach or we should all dedicate one round of chanting to them? What is more? Who were they? Radha Kundu? Radha Kundu Prabhu and Devika Mataji. They introduced their small one-and-a-half-year-old kid with you, Maharaj. That small boy. I know. Yeah. So… Three of them have contacted Corona. How did the child get it? Guru Mahaj, I think that Prabhu ji was going to office still because of the mandate from office. So, I think maybe he got it home and all three of them are now infected. So, we were thinking to chant either Narshinga prayer, everybody is saying Narshinga prayer. So, I wanted to ask you whether… You chant, you chant Narshinga prayer. Also chant Hare Krishna. Okay. Okay, Guru Mahaj. Thank you so much Guru Mahaj. Thank you so much. Thank you so much. Next. Are you in your house now? Yeah. Are you in your house now? Yeah. Srinivas Prabhu. Thank you so much, Maharaj, for taking up the valuable time. We are just thinking that, you know, we generally do book distribution throughout the year. Say it again. Repeat the last line. We do book distribution all over the year. Yeah. We do book distribution throughout the year, Maharaj. So, I just wanted to ask like in this situation of Corona, how do we plan for the upcoming missions and especially the book distribution marathon in this country? Let's see what happens over the next two months. You know, I'm not an astrologer, so I can't predict exactly. But let's see what happens over the next two months. Is the virus coming in control or what happens. And then you can make your plans for Marathon. Am I right? Okay, Mother. At the present moment, there is a lot of uncertainty. Okay. Okay, Mother. But one thing is, like I said in the lecture today, even if things are difficult, you can still find ways to distribute. Like in Mayapur, you have all these addresses and then approaching people from whom they had no time before. Okay. Thank you so much. I have. Okay. Paavannimai Prabhu. Hare Krishna Maharaj Dhanva Prabhu. Paavannimai Das from Binder, Mumbai. But my question is that you… You say in Bombay or Poona? Yes. Paavannimai Das. Yes. Binder, it's called Binder, Mumbai. Yeah, you are the professor. Yes, Maharaj. Yes, Maharaj. Yes, Maharaj. Yes, Maharaj. My question is that you said we should read Prabhupada books. So, like I am reading Prabhupada books, like we are reading Bhagavad Gita, like around 25-30 duties on Zoom. But Maharaj should we focus on Gita or we should read Gita, Bhagavatam? We should divide that time like reading multiple Prabhupada books, or read one book once and then next book. At least read the Gita once and then you can share the time on other books also. It doesn't matter which way you want to go. If you want to do the Gita and the others or both at the same time, both the paths are good. The important thing is read and read when you are fully awake. Don't start reading when you are about to fall asleep. Okay, Maharaj. You won't use the books as a sleeping pill. Sometimes people read Krishna reading and they are about to fall asleep. Okay? Okay, go fast. Thank you. Bhagavati Kripa, Mataji. Yeah. Hare Krishna Maharaj, Guru Maharaj. This is Bhagavati Kripa from Eda Road. I just wanted to report to you that the summer camp for children is going on online for at least 20 places. The children are attending and they are memorizing Chaitanya Mahaprabhu's prayers and even they are hearing Chaitanya Mahaprabhu's past names. Very good. You and your husband are doing a very good job. By your mercy, Guru Maharaj. And my daughter, Samita, she is engaging all the children online. Every day with puzzles, the whole day they are practically busy and we have started chanting championship for kids. So they are chanting over 20 rounds. Very good. This is what happens when you train your children from a young age. Okay, next Kadamba. Any more Pura questions? Samchandra Prabhu? No, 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 no. No, no, no. Prabhu, you can continue. We are just listening. I am really very sorry. I raised the hand. You can continue. It is okay. He was there the program few days ago. Okay. Sarva Lakshan Prabhu just left for a meeting because he had a meeting for Bahadur camp and he has requested you to inspire Brahmacharis to chant in the 12 hour kirtan that is going in the NVCC temple every day. And he just put a request that we should inspire the Brahmacharis about it. This is a Kirtan program. We should all take care of each other. First, we should care of each other. If you get so much time, then you should all take care of each other. Why are they not coming? If you get so much time, then you should all take care of each other. Any more questions? Any more? I can't hear anybody. First, there is one question. Hare Krishna Guru Maharaj reading Śrila Prabhupada book is good or listening Śrila Prabhupada and other senior devotees' lectures is good. You may read other lectures but first you should read Prabhupada books also. And here is Prabhupada lectures also. Prabhupada books and lectures are the basis of our study program. You should do that regularly. If you read Prabhupada books, you will get a lot of clarity and you will understand the philosophy. Yes. Go ahead. This is from Rourkela, Vice Sabak Prabhu. Aap poochheye aapke prashna ko. Aap kaha rehteyo Rourkela mein yaa Puna mein? Puna, in Odisha. Aap Rourkela rehteyo? Yes, Maharaj. Poochheye. Ask your question. Hare Krishna Maharaj means like the holidays were there from 15 days so in the starting enthusiasm for reading books was very high but slowly slowly it is decreasing. So what we should do to maintain up the enthusiasm for reading books? So this is not good. Why is your enthusiasm going down? Your enthusiasm should go up. If you chant and read, then your enthusiasm should go up. Why should it go down? If your material temperature is going up, then you don't like that. So why should we let the maya temperature go up? If something is going, something is not being done properly, you should stop it. Yes, ma'am. And Maharaj, about first year fishing, how we should maintain anchorage? About what? First year fishing in college. First year fishing in college. I think you can take guidance from Jukal Kishore and others who are more experienced in college preaching. They are more experienced than me. They take experience from them. Okay? Who is next? Is this your house? मैं आप से पूछ रही थी उस समय कि enough अव मम लोग एक्स्राराओं करना चाहिए जो वाईर收 के लिए Ex사 राओं की बात करें दिनकी हम एक्स्राराओं भी करना चाहिए कि यह जो भाईरस चाल रहा है उसके लिए रही आप कुछ भी कारन हो एक्सार राउंस आप करना चाहते हो, करो, एक्सार राउंस करने में लाब ही है, नुकसान नहीं, आप समझें, क्यों भी कारण हो, ये चैंडिंग इस चैंडिंग इस तो पारफू, किसी कारण से भी करोगे, इसका लाब आपको ही मिलेगा, जी महाराची, चीक है महाराची, मेरा एक और कॉर्शन है, अगर मुझे लगता है कि मैं किसी सीनियर वक्त के प्रती कुछ मिस्टेक कर दिया है या फिर मैंने कुछ उनको हर्ड कर दिया है, और अगर मैं उनसे शमा मांगती हूँ और फिर भी मुझे वो शमा नहीं करते हैं, तो मुझे उस केस में क्या करना चाहिए अगर आप उनसे शमा मांग रहे हो वो शमा नहीं करते तो यह उनका दोश है उनकी कमी है अगर कोई वैशनवा आपको कहे I'm sorry I did this I won't do it again we should accept it अगर वो वैशनवा सो साई यह तो बार बार बोलते हो और करते हो फिर वो शह से सीरिसी नहीं ले but अगर आप मुझे माफि मांगो they should be forgiving वैशनवास are very forgiving and they are not revengeful okay maharaj are you in Pune? yes maharaj okay yes let's go on hello maharaj there's a question from Chitralalata mataji when we hear about devotees being inflected by this virus it is very disheartening how do we take this well devotees are also subject to the laws of nature we are not exempted from that and nobody is exempted from karma and if we have we just take it as Lord's mercy and prepare for it many people from the virus also get cured the other day I was talking to some devotees from England many devotees have got cured also so of course we wish that devotees don't get this disease but you can't stop that like devotees do get cancer sometimes they do get heart attacks they do get involved in accidents whereas devotees we should always be prepared for the worst but if you are always ready then you have nothing to fear the end has to come one way or the other so if you are Krishna conscious you will always be ready for it who's question is that whose question is that whose question is that whose question is that कि आज में हमाले कर एक भाथा ऐ हो लिए्ग अगतर器 लैडिय Sen誰 के अगत अगत अगतर है। के चिख ट陰हने उतिन वाहति प्लूग में इंगतर हैं है ॥ीडिग लल यृड्म खटार हो दो आप्टेरियों but I see this as a problem. Do you understand that? Was it clear or not clear? Yes Guru Mahārāj. So my point was that we want to find, we wanted to follow but it becomes difficult because we see that all are in like they are also advancing but sometimes their instruction means we may not be able to follow the whole RTD instructions so we may get... You try your best and if you are having difficulty with some part of it then tell them frankly I am having difficulty in this section can you please help me? If you are frank any senior authority would be happy to help you. In a humble mood tell them what the real story is. Yes Guru Mahārāj. Thank you very much. Thank you Krishna. There is one more question. We feel that activities of anti-social elements like Tawaliki Zamaach should be punished. Is such feeling acceptable as they are also living beings of Lord Krishna? We don't want to comment on anything that could become political tomorrow. I don't want to comment on this. We don't want to be misunderstood. We don't want to create a controversy. Anything you say will lead to controversy. Look I am sorry. Is that okay? Who's question was that? There is Anita Mataji from Pune. She asked this question. Okay. She is not on the screen. She is not on the screen. She is not on the screen. There is one question from Raja Krishna Sahu. He is from NIT Roarkala Boys. As college is closed, we are at home. Not everyone is favourable here. Although I am trying my best to do morning programme but sometimes family members blaspheme, scorn and devotees. What should I do? That's tall way they blaspheme me. Don't do tit for tat. And tell them so many boys fall in bad association. Take drugs, leave home. I am doing something good. Building character. Helping lift the morality of the country. What's the harm? Some people said well, you were done, You were done with a drink, and you were done with good wine. they are the same. You were done? And they were done with good work, and there wasn't a bad one. Do not do bad work. You were given by you to be determined to be it. So, Be determined. वागरे वापको विसकोण को कौतिकिषाइघ करते, वो तोल्ड है कर लो, that is nothing new. प्रापपा सेड जे वे रिखे लोग्त को प्राइड्स स्पीपल्स, वो जे बेर वो उतल हैं, वो रोग्त कर लो प्रौ रोग्त कर लो. okay okay more srinivas as you as you just wanted to you know that we are trying almost and we are completing that and we are moving to as well so हुए उस्टैंज तक है तीजर को फोई नहीं, है चानडे लूट है। यह तिभी पूना, है तक है। जहीं है हुएंगा, है तक है कर दूना, तक है बन्दान रहांगा है यह रहांगा है। यहाबकोन obstruction तमोहाब है कि लाग riktप्राफ अंद Iraqरान लुट्सॱण से अंथा विल मुट अनेरे लूग मुहाबक एकुन माझनी मुट सड़, आपकों के लिचाष यहाफ आटे मुट रिजह अरिधा है प्यादि़नेता हैest दो एफेती है तión मेर्हें कोई हुआ कि थीफूपेज़ हैं मेरिका फॉप्या से अमरिका रटे सौपबमब टे हम रटे-टूर सेब्टमबंब और हैं चूपश nesse schon बादिरी लिब ए्चिनि वारिकान टेग लिंद टूरी कि अगरेवी आगे मेरे व्याद ने रेंगाादब इजाने आगे मैं अजिए आगे आगे सिवाटारे से अर्फॉति झागे पुछांवा भी ने ने लुट का जा भी टॉट आगाद रेने प्रवे मैं प्रीमिन्ट आप्रीश इंट प्राइम स्क्राइब। आट एक एक आट इयसी हैक जालता न एक प्रिफिति केम एक करता हनुड़ा है ओर चितरिया तो ब्हाहत आट इभ्रह बाहन आटितव इलनरी इसलाग इंवие करे पोरहे है? कीरे डिन्यों दिलाग में इंविरें?" I want to get that top position. So envy should be given up. And envy can only be given up if you have knowledge and if you are dependent on Krishna. And it doesn't matter whether you are first or second or last. The important thing is, the desire to serve Krishna should be there. So if you have envy, take the help of a senior devotee. Admit your envious nature and ask for a solution. Rupa Goswami says, if you wheel your mind, those who are more advanced. And take instructions from them. Okay. There is one more question. This is Ganesh Prabhu from Meera Road. He is asking, Hare Krishna Maharaj, Maya is very powerful. I take vows occasionally that from now onwards I will chant my rounds without touching my mobile. I succeed for a few days. But then again, fall in Maya and chanting and mobile goes on simultaneously. How to tackle mind in this situation to restrain it from mobile during Japa? When we get up in the morning, the first thing we usually do is, what are the messages from last night? And if you don't have enough messages, then some people get a heart attack. Or nobody remembered me. So, mobile phones are a blessing and a curse. You should, don't turn on your mobile until 10, 11 o'clock. Finish your Japa, finish your morning sadhana, and then you turn on. And you have nothing to worry, but you will get a message in any case. Who called you? Why should you disturb your chanting? And mobiles only came in business about 15 years ago. Before that, there were no mobiles, and we lived very comfortably. Isn't it? Prabhupada gave a joke once. Prabhupada said, when I came to America, I saw that everybody has a phone. And I was coming from India, and in India, to get a phone at that time, you had to wait for four or five years, before your number would come. So Prabhupada said, when I came to New York, I phoned a bell company, and I got the phone in four hours. He got his phone, so every night, his disciples were calling him, Swami, how are you? So Prabhupada said, the phone is now a disturbance to me. At 12 o'clock at the night, they are falling, he's saying, Swami, how are you? Okay. Okay, I have to go soon. Anyway. Guru Maharaj, please accept my humble obeys of this. I am at home, my enthusiasm is going down, how to increase, and angry thoughts come in my mind. Please guide. Sudhan Shufra from Pune. Why are you into your attitude? Why are you into your attitude? Why am Iering at you in the ministry? Why am I born before always? हमें सदा उत्साइद होना चाहिए, उत्साइद निश्य धर्याद, तो उत्साइद होना बगवान के सेवा में बहुत महदपून है, तो अचीज साद ना रखोगे, तो आपका उत्साइद बढ़ेगा, घटेगा नहीं, तो आगर घट रहा है, तो केसी सादो की से, ठेक देहलब आपका सीनियर काउंसलर, एंद एक्स्प्लेइन, आप केसी काउंसलर की स्योग दीजे, और जो समझ से है, उसको दूर कीजे, हमें उत्साइद जरूर हो रच है, हम आखेर क्या करें, भगवान के सेवा, इसे ज़्यादा बैदपुन क्या हो सकता है, मेमान के सेवा से, Okay? There's one voice devotee is asking, Sabha Gharadiyya, he's asking, Aray Krishna Maharaj, whenever I go from voice center to home, I always think not to watch television, but once I reach, I fall prey to Maya, what can I do to avoid this? Just don't repeat it. I won't tell you don't go home, but that may anger your parents, but apply determination and become more determined. So whatever you see on the screen influences your lifestyle, and then you want to imitate that. And on the screen normally what do you see? Sex and crime. So watching television is not so healthy. If you're watching Ramayana or Mahabharata, then that's okay. But don't you see these other commercial channels? Yes, Maharaj, there are some questions, I'll just wrap it up as quick as possible. How should we advance in Krishna consciousness without association? We get a lot of inspiration from you, but we cannot have your association always, so how can we advance in Krishna consciousness? This is a question from a devotee, Sakhi Prashita Devi Dasi from Pune. How about ourselves, you associate with a saintly person? We have said that there are two two sardin, one is Vapu and one is Vani. Vani is a part of the land, Vapu is a part of the land, Vani is a part of the land. So Vani is a part of the land, the land is a part of the land. So Vani is more important. There is one question from Mahavirya Prabhuji, I will just ask him to ask him to ask him to please ask Mahavirya Prabhu to ask the question. Now a days, the items like pure milk and pure fruits are not available for deities, so can we pray to Lord intensely, so that this Corona stop as soon as possible and the Lords will get proper items? Yes, you are saying that you are saying that today, that God doesn't get a sweet fruit? Shudha. मिल रहा है महाराज। तो हम भगवान से प्नाटा ना कर सकते हैं कि इस चला जाए तक कि आपकी सेवा अश्चिदरे चालो हो जाए। ठीक है अगर उजदेश्टी से करना है तो कर सकते हो। थैंक्यू महाराज। प्रभबबबबबबने ना तर लुगा जाए तो प्रभबबबबबबबबबने प्रभपादी चालो हो जाए। अधिन आपने केस्योगी चाहते हो चाहते है तुरपाण nessa है तो किया कूना केवinski करो चाहते हैं तो चाहते हैं, तो किने भृतर?", Okay? I think we will do one or two more questions and then we stop. Rameshwar Prabhu. Hare Krishna Prabhu. मैं बोलिये. आप महाराच से बात करें, बात कित? Guru Mahārach ji, Pranam Dandwar. मैं रामेश्वर बोल रहाँ, हुना हडवसस. मैं पूछिये. मुझे ये पूछना है. जल्दी पूछिये. व्यूट होगी है, प्रोग व्यूट होगी है. अन्यूट करिए उसे. हेलो? हाँ, पूछिये. महाराच जी, Pranam. हेलो? हाँ, पूछिये. पूछिये. आप हमेशा बोलते हैं के, चैतना चरित्रामरोज, भगवत कीता और भागवत हम हमेशा पढ़ना चाहिए, और इसका समय कितना हो? जैसे दिन में कितनी बार और कितने समय के लिए पढ़ना चाहिए? जितना पढ़ सकते हो, हाँ का शेडूल अलग रहेगा और एक गंडा, दो गंडा, जितना पढ़ सकते हो? मतलब तीनों मिलाके एक गंटा या तीनों मिलाके दो गंटा, ऐसे, मैं यह पूछा है? कम से कम गीता और भागवत को तो रोज पढ़ी है, और चेतना चेतन मीता, अगर आप पढ़ सकते हो, तो रोज पढ़ी है यह हफसे में, उसी बार. हारे भी व्यक्ति का शेड्यूल अलग रहता है, तो आप देखिए आपके शेड्यूल के अनुसा कितना समय आप दे सकते हो? ठीक है, धन्यवाद, धन्यवाद महराज. कै आईटी वाद? कियो तो रीकिश्ना हरा, खरे कुछ यह वाद, टाव वाद को रहे गवानों के पतान एग। वो इद रहा दो रहा पता है क्या नोगा पता चलेगा, चा अन्यवाद को डूसा ने तुमने पर सिन्हान को दूसेगे। वो इदास किकने इस क्वेश्चन आपको आपको क्वेश्चन है कि आपने घर में बोलाया आप किसी एक्जैम की तियारी कर रहे हो गौर्मेंट जॉब आप क्या कर रहे हो इस समय है अभी आप यपनैं से दिसक्स किजीए या terrable Canon Online as a स्टेक्टेक्टेम अण रीक्टेस्टे डिक्टेउससे प्राइब हम यह भी गार्ष जिए geschdd जो आणेजनेल कोगे हुट्स önce अम्हाराज्यमान धुटाहिए। अ कुछ बीच्च कोडि व्ले था यहीं हुट मैं अ क्टैस्टेश्टे यह कि इसका प्रॉप स बनाहें। सबाकी नहीं हैं सों तो इसके लिए जब कभि कभ़े होते हैं, कि हम सकब्कोफिक लोगने साथ कीुछ करुछ है को पड़ा से हम को वनलेक। मेहारी पड़ाई किपल से नहीं हो पारें, तो इसके लिए हम्यें कैसे इसको समझना चाहिए हम अच्छे events इसमिए अब जॉब कर रहे है यह जॉब ढुन रहे हो पढ़ाई भी कर रहे हैं अब जॉब भी ढून रहे हो पढ़ाई में कर रहे हो इसके सथ जॉबरमेंट की प्रिप्रेशन चपिए हो आप करते जाओ ये इस वकद, आप किसी senior devotee का स्रयोग लेकर, आप the schedule बनाई है, आप पढ़ रहे हो, you are educated man, intelligence लगाकर, समय दो पढ़ने के लिए, और job, और studies के लिए, दोनों काम करो. ये जो questions है ना आपके, ऐसे questions को personally discuss करना पड़ता है, आप कुछे है, मैं वन्माला शहाब ओल रहे हूँ, बत्पुना से हूँ, क्यान मंदिर से, हलो, पुछे मैं सुन रहा हूँ, अभी मैं दुगई मैं हूँ, तो मुझे पुछे नहीं हूँ, तो मुझे पुछे नहीं कर था कि दुबई में इस कौन का मंदिर है क्या, ये आप लोकली भी पूछ सकते हो, आप महरत से, आप लोकली किसी से पूछ लिजे, मैं आपको बता दूँ, अच्छा, मैं इधर के चांटिंग और ये करती हूँ, लेकिन इतना कॉंसेंट्रेशन नहीं हो रहा है, ट्राइ कodämma, I'll take one more question, and stop, is that okay? Yes, Guru Mahāj, Mahāj, many of them wants to know how is your health, if you can just speak for a couple of minutes on your health, and they just want to have a word from you that you're okay and they would be satisfied about it. What does it look like? Does it look like I'm on a stretcher? What does it look like? You look absolutely fine Maharaj and you should be like this for generations to come so that you can deliver... Everything is temporary. It's all short term. My Krishna is great, it is stable. Okay? एक वार प्रभपाजी केसी अमेरिकन को सन्यास दे रहे थे तो उस सभा में एक भारती जर्नलिस हुए था तो उस जर्नलिस ने प्रभपाज से कहा स्वामे जी हमारे शास्त्र में ते लिखा है कि वस बुड़ों को सन्यास देना चाहें जवान अमेरिकन है जो 20 साल का सन्यास दे रहे हो तो प्रभपाजी की उमर ती लगबग 70 साल के जर्नलिस था कोई 30 साल का तो प्रभपाजी उनसे का बुड़ा किसे कहते हो उसने का जो मृत्य की निकट हो तो प्रभपाजी ने का तू मुझे गैनटी दे सकते हो कि तुमारी मृत्य मेर से पहले नहीं होगी उसने का नहीं तो प्रभपाजी आप ही बुड़े हो तो हम सब बुरे हैं, we are all candidates for death, nothing to worry, okay, thank you Prabhuz, Hare Krishna. Any of them were talking about book distribution, we cannot book distribution, I just wanted to give an update, we are getting almost 2025 registrations for the online Gita contest that we launched and it is going absolutely effective and we are able to distribute Gitas and preach people online. How many people have you enrolled in that Gita course? there are 250 people now and still increasing every day we are having 15 to 20 registrations coming in and they are quite enthusiastic because of the current situation now they pay or it's free no they pay how much they pay 4.99 it's a good thing i'm glad i'm glad the program is working yes it will pick up so slowly and then it will be a big boost as far as online preaching is concerned much that's the bhagavad-gita yes all the best i think you want to sincere you want to sincere so try your best okay thank you so much thank you so much I love you you you